Hello everyone, welcome to Study Mantra by Neha. आज का हमारा टॉपिक है sports related current affairs. August के जितने भी मंथ के current affairs हैं स्पोर्ट्स के, हम वो टॉपिक आज कवर करने वाले हैं। तो ये पूरा की पूरा मंथ का current affairs इसमें हो जाएगा स्पोर्ट्स का। तो चलिए देखते हैं हम हमारा first question, who won the Durand Cup 2023 trophy. ये कौन जीता है? Mohun Bagan Super Giant. Mohun Bagan Super Giant first team बनी है जिसने 17 बार ये टाइटल जीता है। और 16 टाइम टाइटल किसने जीता है? ईस्ट बंगाल ईस्ट बंगाल टीम ने, जो कि सेकंड है। और फर्स्ट कौन सी है? मोहन बगान। ये मैच हुआ था Salt Lake Stadium in Kolkata, West Bengal में। Who won Women's Asian Hockey Fives World Cup qualifier? Women's Asian Hockey Five World Cup qualifier किसने जीता है? वो जीता है इंडिया ने। वुमेन का पूछा और इंडिया ने किसे हराया? थाईलैंड ने, थाईलैंड को हराया फाइनल में। ये एक women's Asian hockey five world cup के लिए क्वालिफायर मैच था ये। अब women's hockey five world cup 2024 में होगा, कहाँ पे होगा? ओमान में। अगर मेन का पूछा जाए तो इंडिया ही जीता है, लेकिन इंडिया ने किसे हराया? वो पाकिस्तान को हराया। और वुमेन्स का पूछे जाएगा तो थाईलैंड को हराया हुआ है। B W F world championship 2023 का रिजल्ट देखते हैं। वर्ल्ड चैंपियनशिप बैडमिंटन की हुई है, तो उसमें गोल्ड किसने जीता है मेंस में? कुनलावुत वितिसर ने जीता है, सिल्वर जीता है कोदाई नाराकुआ ने, और इंडिया के हैं एच एस प्रणॉय जिसने ब्रॉन्ज जीता है, और एंडरसन एंटोनसेन ने ब्रॉन्ज जीता है। वुमेन्स सिंगल में किसने गोल्ड जीता है? आंग से यंग ने, सिल्वर जीता है कैरोलिना मारिन ने, ब्रॉन्ज जीता है शेन यूफी ने, और अकाने यामागुची ने जीता है bronze. Who won Dutch F one Grand Prix? Dutch Grand Prix किसने जीती है? मैक्स वेरस्टैपेन ने। यहाँ पे मैंने सारे अगस्त सारी ही 2023 की ग्रैंड प्रिक्स लिख दी है, तो आप इसमें ये देख लो कि जो मैक्स वर्स्टैपेन ने नहीं जीती है वो कौन सी है, वो है सऊदी अरेबियन एंड अजरबैजान। ये दो छोड़ के सारी की सारी मैक्स वर्स्टैपेन ने जीती है। मैक्स वर्स्टैपेन ने एक रिकॉर्ड बनाया है कि लगातार कंटिन्यूअस 10 विक्ट्री की है, और ये पहले ऐसे ड्राइवर हैं जिन्होंने 10 बार रेस जीती है। तो ये कौन से ड्राइवर, कौन सी कंपनी की कार चलाते हैं? रेड बुल, और है नेदरलैंड से। Who won gold medal at men's javelin throw event at World Athletics Championship? World Athletics Championship के मेंस जैवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल किसने जीता? वो जीता है नीरज चोपड़ा ने। और ये कहाँ हुई थी? ये हुई थी बुडापेस्ट हंगरी में। Who won FIDE Chess World Cup 2023? Chess का वर्ल्ड कप किसने जीता है? वो जीता है मैग्नस कार्लसन ने। मैग्नस कार्लसन नॉर्वे के प्लेयर हैं, नॉर्वे, और इन्होंने फाइनल में हराया है प्रज्ञानंदा को। प्रज्ञानंदा इंडिया से हैं और ये सेकंड प्लेयर हैं जो कि फाइनल तक पहुंचे हैं। फर्स्ट थे Vishwanath Anand.
What is the name of the Khelo India women's league? New name रख दिया है खेलो इंडिया वुमेन्स लीग का, तो उसका नाम क्या रखा है? अस्मिता। उसकी फुल फॉर्म है achieving sports milestone by inspiring women through actions. Who won gold at under 20 World Wrestling Championship in Jordan? पहले ये याद रखो, ये हुई थी जॉर्डन में अंडर 20 रेसलिंग चैंपियनशिप। इसमें गोल्ड किसने जीता है? वो जीता है प्रिया मलिक ने। अब देख लेना, याद रखना कि प्रिया मलिक 76 किलोग्राम के कैटेगरी में खेलती हैं, तो इन्होंने गोल्ड जीता। और किसने जीता है? अंतिम फंगाल ने जीता है जो 53 केजी में खेलती है गोल्ड। सविता ने जीता है जो 62 केजी में खेलती है। सिल्वर जीता है अंतिम ने, वो 65 में खेलती है। अर्जू, रीना एंड हर्षित मोर, इन्होंने भी ब्रॉन्ज जीता है। इनकी कैटेगरीज भी जरूर याद रखना। Who won gold medal in the under 17 category in Asian Junior Squash Championship? Asian Junior Squash Championship के अंडर 17 में किसने गोल्ड जीता है? वो जीता है अनाहत सिंह ने। ये कहाँ हुई थी? दालियान, चाइना में। Who become the under 20 world champion in the men's 61 KG freestyle category? ये कौन बने हैं? ये बने हैं मोहित कुमार। मोहित कुमार 61 फ्री स्टाइल में गोल्ड जीता है इन्होंने, और ये अकेले हैं जिन्होंने जीता था। सागर जगलान ने सेवेंटी, 79 में जीता सिल्वर और बाकियों ने ब्रॉन्ज जीता है। तो आप लोग ये बस ये रखो, ध्यान में रखो कि कौन सी केजी में खेलते हैं और कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। Who won FIFA Women's World Cup 2023? किसने जीता है? वो जीता है स्पेन ने। किसे हराया था? इंग्लैंड को हराया था। और ये मैच कहाँ हुआ था? ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में हुआ था। Young player of the tournament कौन बनी है? सलमा परालियोलो। ये कहाँ की है? स्पेन से है। गोल्डन ग्लव किसे मिला है? मैरी एर्प्स। ये कहाँ से? इंग्लैंड में। गोल्डन बूट किसे मिला है? हिनाता मियाजावा, जो कि जापान से। ये गोल्डन बूट किसे मिलता है? जो टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा स्कोर करते हैं, गोल स्कोर करते हैं। अब ये तीन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप जस्ट गो थ्रू कर लेना, एक बार देख लेना, नजर मार लेना, जरूरी नहीं कि वो आएंगे ही। Wanindu Hasaranga retires from test cricket, he is from which country? ये कौन सी कंट्री से हैं? ये हैं श्रीलंका से। ये क्या खेलते थे ये भी याद रखो, ये एक क्रिकेटर थे। India first night street racing circuit, India का पहला नाइट स्ट्रीट रेसिंग सर्किट कौन सी सिटी में बना है? वो बना है चेन्नई में। Who has been named ICC player of the month? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। क्रिस वोक्स, ये आ, कौन से कंट्री से हैं? ये हैं इंग्लैंड से। क्रिस वोक्स बने हैं और वुमेन में बनी है एशले गार्डनर जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं। ये आप सारे मंथ के याद रखना, मेंस और वुमेन्स कोई भी पूछा जा सकता है। जैसे जनवरी में शुभमन गिल को मिला था, और जो भी है सब कुछ लिख लेना, नोट डाउन कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
Who won Asian Cup trophy title 2023? Asian Cup trophy किसने जीती है? वो जीती है इंडिया ने। इंडिया ने किसे हराया? मलेशिया को हराया फाइनल में। और ये फोर्थ एशियन चैंपियंस ट्रॉफी है इंडिया की। और ये मैच कहाँ हुआ था? Mayor Radhakrishnan stadium in Chennai में हुआ था। इसमें बेस्ट प्लेयर कौन रहे थे? मनदीप सिंह रहे हैं बेस्ट प्लेयर। और टॉप स्कोरर जिसने सबसे ज्यादा गोल मारे वो कौन थे? हरमनप्रीत सिंह थे। Indian wrestlers win 11 medal at World Under 17 Championship. World Under 17 Championship हुई, वो कहाँ हुई? इस्तांबुल टर्की में। 11 मेडल जीते हैं इंडिया ने। तो आप इसमें ये याद रख, ये याद रख लो कौन से प्लेयर किससे रिलेटेड है, क्योंकि क्वेश्चंस कहीं से भी घुमा के पूछा जा सकता है। सविता ने जीता है गोल्ड, जो वुमेन्स फ्री स्टाइल में खेलती हैं और वो है 66 केजी से। मनु यादव को याद रख लो, ब्रॉन्ज से है, 51 केजी ब्रॉन्ज जीता है मेंस फ्री स्टाइल में। कुछ भी पूछा जा सकता है, तो ये आप एक बार गो थ्रू जरूर करना। फीसू वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम 2023, इसकी पूरी मेडल टैली बताई है, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट पे कौन था? Republic of China. कहाँ हुआ था ये? चेंगडू में, चाइना में हुआ था। टॉप पे चाइना था, चाइना ने 160 मेडल जीते, 90 gold, silver 37, bronze 33। India seventh position पे था, उनके टोटल मेडल थे ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स, ग्यारह गोल्ड, पाँच ब्रॉन्ज, सॉरी पाँच सिल्वर, दस ब्रॉन्ज। वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप हुई 2023 में, जिसमें इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता, ये हिस्ट्री बनाई है। तो इंडियन टीम में, इंडियन वुमेन टीम ने गोल्ड मेडल जीता। ये वुमेन टीम कंपाउंड यानी तीन लोग मिलके खेल रहे थे इसमें। ये कहाँ हुई थी चैंपियनशिप? यूएई बर्लिन जर्मनी में। तो ये टीम किस किस कौन कौन थे उसमें? ज्योति सुरेखा वनम, प्रनीत कौर, अदिति गोपीचंद स्वामी, ये तीनों थे जो कि टीम में थे। इन्होंने हिस्ट्री बनाई गोल्ड मेडल जीत के। Grand master Gukesh overtake Vishwanath Anand to become highest Indian in FIDE ranking. जो ग्रैंड मास्टर है डी गुकेश, उन्होंने विश्वनाथ आनंद को भी सरपास करके आगे निकल गए हैं चेस रैंकिंग में। ये पहली बार हुआ है जिस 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 प्लेयर ने किया। Alex Hales from England announce retirement from international cricket. Alex Hales कहाँ से हैं? इंग्लैंड से हैं, जिन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है इंटरनेशनल क्रिकेट से। तो आज का करंट, आज के सेशन यही एंड होता है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.